तो आप सभी का स्वागत है एक और वीडियो में। तो आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक और अच्छे स्टॉक के बारे में। उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो और वीडियो को शेयर कर सकते हो अपने ग्रुप सर्कल में। तो ये आने वाले समय में आपको स्विंग ट्रेडिंग के लिए बहुत बढ़िया स्टॉक है, क्योंकि मैं दो तीन दिन से वो देख रहा हूँ, बहुत सारे चैनल देख रहा हूँ जिसपे आजकल सब लोग बैंक सेक्टर के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस करना शुरू कर दिए हैं। बैंक सेक्टर पे इसलिए फोकस करना शुरू कर दिए हैं क्योंकि ये अभी ये सेक्टर जो है इसमें अभी आपको स्टॉक डिस्काउंट पे मिल रहा है। एंड अभी तुमने नोटिस भी किया होगा कि जो बैंक निफ्टी है बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है। बैंक निफ्टी का क्या कहते हैं प्राइस बढ़ ही रहा है और सारे को बहुत सारे ऐसे सेक्टर हैं जिनका गिर रहा है, बट बैंक निफ्टी जो है वो अभी कुछ दिनों से बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है। इसके माने बैंक में पैसा लगाया जा रहा है। और बैंक में पैसा कौन लगा रहा है? बैंक में बड़े लोग पैसा लगा रहे हैं, क्योंकि उनको पता है कि अभी बैंक सेक्टर का जो स्टॉक है वो हमें बीस पच्चीस परसेंट के डिस्काउंट पे मिल रहा है और मैं पैसा लगाऊंगा और जब सब लोग इस पे फोकस करना शुरू करेंगे तो इसका शेयर बढ़ जाएगा, फिर मैं बेच के निकल जाऊंगा। तो मैंने वही नोटिस किया कि मैं आपको सबको ये बातें बता दूं कि सब लोग बहुत सारे ऐसे यूट्यूब चैनल हैं जो बैंक सेक्टर पे फोकस करना शुरू कर दिए। बहुत बड़े-बड़े इन्वेस्टर हैं जो बैंक सेक्टर पे फोकस करना शुरू कर दिए। एफ आई भी पैसा लगाने लगा इसमें, म्यूचुअल फंड भी लगा रहे हैं पैसा, क्योंकि जब स्टॉक डिस्काउंट पे मिलता है तभी वो सब पैसा लगाते हैं और उनको पता होता है कौन सा सेक्टर किस महीने में अच्छा परफॉर्म करता है, कब परफॉर्म करता है। तो आप लोग देख सकते हो कि बैंक सेक्टर बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है। तो अभी देख अभी ये डिस्काउंट पे मिल रहा है आपको, अभी एक देख सकते हो कि ग्यारह परसेंट ऑलमोस्ट बारह परसेंट के डिस्काउंट पे मिल रहा है ये स्टॉक। तो आप इसमें कुछ क्वांटिटी बाय कर सकते हो। एंड रिटर्न का मैं बात करूं तो आप लोग देख सकते हो एक साल के अंदर जो रिटर्न प्रोवाइड किया है वो तैंतीस परसेंट का रिटर्न प्रोवाइड किया है। एंड मैं पाँच साल का बात करूँ तो आप लोग देख सकते हो पाँच साल के अंदर एक सौ साठ परसेंट का रिटर्न प्रोवाइड किया है। एंड मैं शेयर प्राइस का बात करूं तो आप लोग देख सकते हो जो इसका शेयर प्राइस है वो अभी सात सात सौ चौरासी रुपया चल रहा है। तो आप टारगेट बना के चल सकते हैं, इसमें आप टारगेट बना सकते हैं कि ये आपको जब आपको ये साढ़े आठ सौ रुपया पहुंच जाएगा तो आप बेच के इसमें निकल सकते हो। एंड <clears throat> अभी ये कितना चल रहा है, सात सौ चौरासी रुपया, और आप इसमें स्टॉप लॉट स्टॉप लॉस लगा सकते हैं सात सौ पचास रुपये का। एंड अभी सात सौ चौरासी पे आप इसे बाय कर सकते हैं। तो ऐसे करेंगे आप तो, क्योंकि ये आने वाले कुछ दिनों के अंदर ये बहुत जल्दी भागने वाला है, क्योंकि सब लोग इस पे बैंक सेक्टर पे फोकस कर रहे हैं। तो one of the one of the best stock है इन द बैंक सेक्टर, तो आप लोग मान सकते हो। एंड मैं और बात करूँ इसमें जो ये बावन वीक में हाई बनाया था नौ सौ बारह रुपये का हाई बनाया था एंड लो बनाया था जो पाँच सौ तिरपन का लो, तिरालीस का लो बनाया था सॉरी। एंड जो मार्केट कैप है इस स्टॉक का आप लोग देख सकते हो सिक्स दशमलव नाइन सेवन लाख करोड़ रुपया है। तो मार्केट कैप भी बहुत ज़्यादा है इसका। एंड ये मार्केट लीडिंग स्टॉक शेयर है आपने सेक्टर में, बैंक सेक्टर में, तो आप समझ सकते हैं कौन सा ये स्टॉक होगा। और मैं स्टॉक का नाम बताऊं तो आप लोग इधर देख सकते हो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है। आप कितना ट्रस्ट कर सकते हो इस पर, बहुत ज़्यादा ट्रस्ट कर सकते हो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पे। तो आप लोग इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। एंड आने वाले कुछ ही दिनों के अंदर देखना ये स्टॉक आपको फिर अस्सी रुपये पे सात आठ सौ रुपये के आसपास आपको ये स्टॉक मिलेगा, साढ़े आठ सौ के आसपास। और इन्वेस्ट करने से पहले आप थोड़ा फर्दर रिसर्च कर लेना।